इस चैनल पर हम आपके लिए मिस्टेरियस इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानकरे सब़पूर वीडियोज लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए और आने वाले वीडियोज की नोटिफिकिशन जल से जल पाए दोस्तों दिल्ली हमेशा महतुपूर्ण एतियसे गटनों की गवार रही है दिल्ली आज से नहीं बलकि सेक्डों सालों से राज़दानी के रूप से प्रयूप होती आ रही है मुगलों ने भी दिल्ली पर राज़ किया था अंग्री जोनों भी दिल्ली पे सबसे जादा पसंद कीती दिल्ली एक ऐसी जगह है जहाँ पर सेक्डों एतियसिक इमारते मोजूद है हर साली हाँ पर लाखों देशी विदेशी सहलानी आते है लेकिन पिछले सो सालों में दिल्ली बहुत बदल चुके है आए आपको कुछ ऐसी तस्विरे दिखाते है जो आपने आसे पढ़ले नहीं देखे होंगे पहला कनोट प्लेस दिल्ली का कनोट प्लेस इलाका बहती खुपसरत है यहाँ की इमारते सफेत रंग की दिखाई देते है यहाँ पर बड़ी बड़ी दुखाने मोजूद है यहाँ जम कर शॉपिंग कर सकते है यह तस्विर 1955 में सोवियत यूनियन के प्रदान मंतरी निकोली बुलगन इन भारत के दोरे पर आये थे लाल किला लाल किला दिली के सबसे महतोपुर्ण इमारत है स्वतंतर दिवस का समारो यही पर आयूजीत होता है पुराने जमाने में मोटर गाड़िया नहीं थी तब सिर्फ गोडा गाड़ी की यातरा की जाते थी इंडिया गेट आबदी की बाद से अब तक इस जगा में कोई खास बदलाओं नहीं आये 1955 में आजित सवतंतरता दिवस समारो के दोरान यहा भगदर मज गई थी चाननी चोक 70 साल पहले चाननी चोक का इलाखा बिलकुल अलगता था तब यह इलाखा अतिक रमन का शिकार नहीं था ट्राम क्या आप जानते हैं कि दिल्ली में कभी ट्राम भी चला करती थी यह तस्विर आपको उस दोर की याद दिलाएगी जामा मज जित लाल कले के सामने दिल्ली की मश्वर मजित मोजूद है जामा मजित को शाजाने बनवाय था यह तस्विर जामा मर्जित के पीछे वाले गले से खेचे गई थी